जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत को जै गुरुजी, संगत जी हमें हमेशा ये एक काम करते रहना चाहिए, बाकी सब गुरुजी खुद देख लेंगे हम कोई भी काम कर रहे हूँ, खाली बैठे हूँ, ओफिस गए हूँ या कुछ भी कर रहे हूँ हमें बस यही काम करते रहना चाहिए ताकि गुरु जी हमारे अंग संग रहे गुरु जी हमारे साथ ही रहे इसी पर एक आंटी जी का सत्संग सुनते हैं जिसमें उन्होंने बहुत अच्छे से बताया है कि कौन सा एक काम करने से गुरु जी हमारे अंग संग रहते हैं गुरु जी हमारे कष्ट काटते हैं और गुरु जी हमें बहुत सारी ब्लेसिंग्स देते हैं तो चलिए आंटी जी का सत्संग सुनते हैं जै गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनन्तम अनन्तम, शुक्राना गुरुजी, ओम नमाशिवाई, शिवची सदा सहाई, ओम नमाशिवाई, गुरुजी सदा सहाई, जै गुरुजी संगाची, संगाची सतसंग वो होता है जिसमें हम ये बताएं कि गुरुजी ने हमा प्लाइ स्वरूप में अपने दर्शन या फिर जो हम चंदन का ठीका करते हैं उसके अंदर दर्शन देना ये हमारी चोटी-चोटी blessings होती हैं जिससे गुरुजी हमें अपनी presence भील कराते हैं तो कल्यान जो है वो ये है कि गुरुजी हमें health blessings कैसे देते हैं हमारी financial problems को कैसे solve करते हैं हमारे family issues को कैसे ठीक करते हैं और कैसे हमारी day-to-day life में changes आते हैं जो जब गुरुजी से जोड़ते हैं और हमें काफी चीजों का पता चलता है जैसे कुछ लोग हमारी life से चले जाते हैं दूर हो जाते हैं वो क्यों होते हैं क्योंकि गुरुजी चाहते हैं कि अब आप negativity से दूर हो जाए तो ये भी चीज है तो गुरुजी का मैं क्या भुख्यान करूं गुरुजी तो बस अप्रम पार है गुरुजी की महिमा बहुत अप्रम पार है तो मैं actually थोड़े time से मेरे medical health issues चल रहे हैं त तो मतलब नेरी monthly cycle को लेके जिसमें मेरा चल रहा है तो उसमें में actually काफे time से जैसे मैं satsang सुनती हूं और बहुत सारे satsang सुन रहे हूं तो everyday like almost मेरा जब भी घर पर आती हूं मैं office से तो satsang शुरू होता है रात तक मैं satsang सुनती हूं खाना बनाती हूं सब कुछ तो और day of Aladdin भी मेरे यही होता है satsang सुनती हूं तो काफी time से मुझे satsang आ रहे थे black magic और cancer के तो मैं इतना जादा घबरा गई इतनी जादा मुझे मतलब एक मेरा mental state मेरा खराब हो गया था कि मुझे ऐसा लगा कि इसे मुझे कोई problem है और यह definitely है तो मुझे कुछ तो हो जाएग तो उसकी वज़े से मेरा मतलब जो एक मन का डर काफी बढ़ता रहा तो मैं मतलब गुरुजी के आग्यारदात करने लगी और डरने लगी मतलब यह डर जो था मेरे मन के अंदर यह डर बैढ गया पर गुरुजी हमेशा यह कहते हैं गुरुजी आपको आने वाली problems के बारे में या तो पहले ही बताते हैं या फिर जो सत्संग आपको बार बार वो आपके लिए होता है तो एक दिन मैंने गुरुजी के आगे अरदास करी एक दिन वैसे तो मैं एवरी डेई गुरुजी को कर रही थी कि गुरुजी मुझसे क्या गलती हो गई क्या मतलब मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मुझे बार बार यही सत्संग आ रहे हैं तो कुछ अगर मुझे problem है तो बताओ तो अभी तो यह है कि अभी मेरा कुछ अल्ट्रसांट स्कान रिसल्स में कुछ problem आया है वो मैं बाद में discuss करूँगी किसी और सत्संग में तो नेक सत्संग में थोड़ा टाइम बात तो अभी मेंली यह है कि मेरा mental state बहुत जादा खराब होई थी तो मैं गुरुजी के आगे काफी मतलब जैसे चाय प्रशाद भोग लगाती हूं नॉर्मली शाम को मैं जोट जगाती हूं दिन में सुबा मतलब हम रित्विला करती हूं तो मैं इतनी emotional हो गई थी कि मैं जब भी बैठती थी पाट करने के लिए तो मैं रोने लग चाती थी गुरुजी के आगे बहुत जोर जोर से और बहुत देर तक रोती थी तो मेरा काम जोर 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 कि उलंगे बचाओ अगर मुझे कुछ है तो मुझे बचाओ या मुझे बताओ कि मैं क्या करूँ पर यह चीजे मेरे और सुनने के मेरे में हिम्मत norm नहीं है मैं इतनी जादा मिये सुनने ही सकती हूं बहुत मेरे दिल पे लग गई थी यह चीज कि मुझे बोलते हैं कि मतलब ज्यादा सच्छंग सुनना सुन मत तो तेको mentally तेको problem होगा ये है वो है बट मैंने गुरुजी क्या कि ये बोला कि गुरुजी आप मुझे बताओ कि क्या है और आप मुझे अब वही सच्छंग सुनाना जो मेरे लिए है सिरफ मुझसे related है या मेरे लिए ठीक है मैं ये सब सच्छंग सुन कर मेरे को बहुत ज्यादा depression हो जाएगा और मैं handling कर पाऊगी तो गुरुजी हमारे इतने अच्छे है इतने प्यारे हैं गुरुजी इतने प्यारे हैं गुरुजी कि गुरुजी ने मुझे उसके बाद positive messages देना शुरू कर दिये मतलब कभ अच्छना कुछ ऐसा message होता है जो मेरे लिए होता है बद संगत जी हमें वो message समझने की सुमत गुरुजी बक्षे इतना इमें कहती हैं क्योंकि हम जब सच्छंग सुनते हैं तो क्या चीज हमारे लिए है वो गुरुजी हम हिंट देते हैं जरूर देते हैं हर सच्छंग में खेंट होता है तो वो हमें समझने की जरूता है कि हमारी life से हमारे मतलब जो present situation है या कोई ऐसी family में ऐसी situation है जिससे related हमें समझना होता है कि वो message क्या है तो बस यह ही है बाकी गुरुजी कहते हैं किसी वहमों में मत पढ़ो कुछ भी ऐसा वहम नहीं करने है किसी भी चीज के मंतर जाब करो और गुरुजी के पर पूर्टा भरुसा रखो कि जो गुरुजी करेंगे वो ठीक ही करेंगे और मैंने तो गुरुजी के आगे अपने आपको सरंडर करके हाद जोड के यही बोला है कि अगर गुरुजी कुछ भी problem है वो आप deal करो आप देखो अगर है तो आपने मुझे बताया बट वो भी आपके हवाले क्योंकि मैं सिरफ एक ही मेरा तो मैंने तो एक ही लड़ लग चुकी हूँ है गुरुजी बस गुरुजी जो करेंगे जैसा करेंगे वो ठीक ही होगा तो गुरुजी पर इतना ट्रस्ट होना चाहिए संगाजी कि बस जब आ अपने आप बेड़ा पार लगाएंगे तो बस गुरुजी का मंतर जाप ही करना सबसे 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 एक मात्र एक ही चीज़ है कोई ब्रॉब्लम है गुरुजी का मंतर जाप करेंगे चाहे फैनेंचल प्रॉब्लम है हेल्थ प्रॉब्लम है यह जॉब से रिलेटेड है यह की इश्यूज है सब बस गुरु जी का मंत्र जाब करो बस संगा जी इतना ही आज के लिए और मैं अपने सचंग को विराम देती हूं जै गुरु जी शुकराना गुरु जी ओम नमस्षिवाई शिव जी सदा सहाए ओम नमस्षिवाई गुरु जी सदा सहाए तैंक्यू सोमा चांटी जी आपने अपना सत्संग पूरे गुरु परिवार के साथ शेयर किया आपने बहुत अच्छे से बताया कि अगर हम गुरु जी का मंत्र जाब करते रहें ये एक काम अगर हम करते रहें तो गुरु जी हमारे अंग संग रहेंगे और गुरु जी हमारे उपर कोई भी प्रॉबलम नहीं आने देंगे गुरु जी हमारे कश्च भी कटा देंगे कि अगर हम पूरा दिन जपेंगे तो गुरु जी सब कुछ ठीक कर देंगे हमारी लाइफ में हैपिनेस भर देंगे जे गुरु जी शुक्राना गुरु जी